इसको सरकार के फांसी चढ़ाने की जरूरत नहीं है, जनता के आगे फेंकने की जरूरत है। जनता में ऐसे भेड़िए, मेरे जैसे भेड़िए बैठे हुए हैं जो इसके हड्डियों तक को निगल जाएंगे।
पहले कहना तो मेरा ये है कि जो श्रद्धा नाम की लड़की है जिसका कत्ल किया गया, उसने अपने माँ बाप के विश्वास का कत्ल किया। जब माँ बाप की नॉलेज में था कि आप गलत लड़के के साथ रिलेशनशिप में हो, माँ बाप आपको रोक रहे हैं, लेकिन आप इसमें इतने अंधे हो जा रहे हो कि आप अच्छे बुरे का फर्क नहीं जान रहे हो, अपने माँ बाप को भी इग्नोर कर दे रहे हो केवल इस छोटे से समय के प्यार के लिए या टाइम पास के लिए, इंजॉयमेंट के लिए, कुछ भी मान लीजिए, ठीक है। जब आप पेरेंट्स की बात को इनकार करते हैं तो जाहिर सी बात है हमेशा आपको ठोकर लगेगी लगेगी। ऐसे लड़के को चूज कर रहे हैं जो आपके भविष्य के लिए ठीक नहीं है, अपने माँ बाप का कहना नहीं सुन रहे, तो सबसे पहली दोषी आप हो। आपकी हत्या का जो पहला कातिल है वो आप स्वयं हैं।
अगर अभी यही कोई हिंदू का लड़का किया होता तो अब तक सब रोने आ जाते, हाँ, हाँ, जस्टिस फॉर ये, जस्टिस फॉर ये। अरे अब आओ ना, अब क्यों नहीं आ रही है?
नमस्कार, मैं रूपाली और आप देख रहे हैं JT News। श्रद्धा आफताब के मामले में रोज नए मामले और मुद्दे सामने आ रहे हैं। कैसे खून किया गया और कैसे उसकी लाश को कई दिनों तक फ्रिज में बांध कर रखा गया, इस पर लोगों की क्या राय है आज जानते हैं। अभी कुछ दिनों पहले, कुछ दिनों पहले क्या कुछ ही दिनों की बात है, एक मामला सामने आया था श्रद्धा नाम की एक लड़की का। एक आफताब नाम के लड़के ने लव जिहाद के तरीके से एक 35 टुकड़े करके उसे गाड़ दिए। रोज नए उसे खुलासे किए जा रहे हैं कि काट के उसने फ्रिज में रखा था, फिर उसके साथ रहता था, मारने के बाद उसने एक और नई गर्लफ्रेंड बना ली जो कि फिर से हिंदू थी। क्या आपकी राय है उस पर?
और मैम एक और चीज है कि वो सिर्फ श्रद्धा जैसी लड़की, एक ही लड़की को नहीं, और भी कई लड़कियों को फ्रिज में उसने काट के रखा था। इसको सरकार के फांसी चढ़ाने की जरूरत नहीं है, जनता के आगे फेंकने की जरूरत है। जनता में ऐसे भेड़िए, मेरे जैसे भेड़िए बैठे हुए हैं जो इसके हड्डियों तक को निगल जाएंगे। इस सरकार को काम है, सरकार को कार्रवाई इस पे क्या करनी चाहिए कि जनता के आगे इसको फेंक दें। कैसे शेर के आगे बोटी फेंका जाता है, उस तरह से जनता के आगे फेंके, उसके बाद देखे तमाशा। अगर कल से रेप होना बंद नहीं हो गया समाज में तो कहना।
लेकिन ऐसा रूल्स और रेगुलेशन तो कहीं हमारे संविधान में नहीं है। तो हमारा जैसे आप अगर किसी पॉलिटिकल पार्टी को जिता रहे हैं, सरकार में ला रहे हैं, तो आप क्या अपेक्षा रखते हैं?
अरे मैम है कैसे नहीं, संविधान ये हक देता है कि पांच रक्षा पे जब भी बात आए तो तुम्हारा सर्वप्रथम काम है उसका रक्षा करना। उसके रक्षा में अगर मारना भी पड़े तो मार दो। क्या है वो पांच रक्षा? गौ रक्षा, स्त्री रक्षा, देश रक्षा, धर्म रक्षा और आत्मरक्षा पे जब जब बात आए तो काटना भी धर्म है। ये हमारा सनातन धर्म सिखाता है और हमारा हमारा जो कानून है ये भी हमें अधिकार देता है, तो फिर क्यों नहीं हम कर सकते हैं? करना जायज है, मारो, निकलो घर से, काटो। मैं सीधा यही कहता हूं। लोग कहते हैं कि बोलने से क्या होगा, चलो सौ लोग नहीं जगेंगे, दस तो जगेंगे, उन दस की जरूरत है हमें।
लेकिन ऐसी नौबत ही क्यों आए कि आपको कानून हाथ में लेने की जरूरत पड़े? क्यों कानून इतनी स्ट्रांग नहीं हो पा रही है, सरकार ऐसे कदम क्यों नहीं ले पा रही है कि वो लोग करें ही ना, डर ही जाए? ऐसा आपने हीनियस क्राइम पहले कभी नहीं देखा होगा कि जिसे प्यार कर रहे हो, जिसके साथ रह रहे हो, उसी को काट के फ्रिज में रख दिया, फिर कई दिनों तक आप उसके साथ रह भी रहे हो उसकी काटी हुई बॉडी के साथ। तो ऐसा क्राइम करने का उनके पास हिम्मत कैसे आ रही है? इतना क्यों नहीं डरा पा रही है हमारी सरकार उन्हें?
जिनको बहत्तर हूर चाहिए वो इन सब कानून के पे, पेचों से नहीं डरते हैं। अगर डरते तो देश में लव जिहाद नहीं होते, देश में मुसलमानों के द्वारा आतंकी हमले नहीं होते, दंगे नहीं कर होते। क्यों क्यों करते हैं? इनको मदरसे में तालीम दी जाती है। क्या काफिर को मारो? काफिर कौन? जो इस्लाम को नहीं मानता। मैम हम हम नहीं मानते इस्लाम को, हम खुल के बोलते हैं। किस मुल्ले में दम है कि आके हमको मारे? आओ हम तुम्हारा स्वागत करते हैं, छू के दिखाओ, फिर बताते हैं। हम तो डूबेंगे सनम, लेकिन तुम्हारे पूरे खानदान को ले डूबेंगे।
सर, जो श्रद्धा और आफताब का मामला है उसमें आए दिन नए नए खुलासे आ रहे हैं सामने। पहले ये था कि पता नहीं कि किसने मर्डर किया है, शायद पुलिस सही बोल रही है कि नहीं बोल रही है। फिर अब ये नया मुद्दा सामने आया है कि उसने खून तो किया और पैंतीस टुकड़े भी किए, पर उसी पैंतीस टुकड़े को उसने फ्रिज में रख के कई दिनों तक उसके साथ तक रहा। इस पर आपके क्या कहना है?
सबसे पहले कहना तो मेरा ये है कि जो श्रद्धा नाम की लड़की है जिसका कत्ल किया गया, उसने अपने माँ बाप के विश्वास का कत्ल किया। जब माँ बाप की नॉलेज में था कि आप गलत लड़के के साथ रिलेशनशिप में हो, माँ बाप आपको रोक रहे हैं, लेकिन आप इसमें इतने अंधे हो जा रहे हो कि आप अच्छे बुरे का फ़र्क नहीं जान रहे हो, अपने माँ बाप को भी इग्नोर कर दे रहे हो केवल इस छोटे से समय के प्यार के लिए या टाइम पास के लिए या इंजॉयमेंट के लिए, कुछ भी मान लीजिए, ठीक है। जब आप पेरेंट्स की बात को इनकार करते हैं तो जाहिर सी बात है हमेशा आपको ठोकर लगेगी लगेगी। तो मैं तो यही कहूँगा, ये सनातन धर्म की धर्म की लड़कियों की अकल पे जो ताला पड़ा हुआ है ना, उसका चाबी बनाना बहुत ज़रूरी है। अगर वो चाबी नहीं बनेगी तो ऐसे ही सनातन धर्म की लड़कियां ये जिहादियों का शिकार होती रहेंगी और अलग अलग पीसेस में अभी तो पैंतीस टुकड़े हैं, यही कल सत्तर टुकड़े भी मिल सकते हैं। क्यों? कि आप जागरूक नहीं हैं, आप सजग नहीं हैं कि हमें किसके साथ घूमना है, किसके साथ रिलेशन बनाना है, किसके साथ दोस्ती रखनी है। तो पहले के समय के जो पेरेंट्स होते थे वो बच्चों को पहले यही शिक्षा देते थे, हमें किसके साथ उठना चाहिए, किसके साथ बैठना चाहिए, किसके साथ खाना चाहिए। और सोने की जो बात आती है तो वो ये भी बताते थे कि शादी एक ऐसा शादी भी एक त्यौहार की तरह होती है। त्यौहार कैसी? खुशियों का त्यौहार। तो शादी का मतलब ये होता है कि आप किसी के साथ बंधन में बंध रहे हैं और वो जीवन भर आपका ख्याल रखेगा और वो ढूंढ के कौन देता है? आपके पेरेंट्स। अगर आप पेरेंट्स की बातों को, उनके अनुभव को इग्नोर करोगे तो आपको ठोकर घलनी घलनी है। वो श्रद्धा के साथ क्या इससे पहले भी कई लड़कियों के साथ हुआ। तो मैं यही कहूँगा कि कोई भी लड़की किसी भी बाहरी लड़के से अगर रिलेशनशिप प्यार करना कोई बुरी बात नहीं, मैं भी कहता हूँ, लेकिन प्यार करो वेरिफिकेशन के साथ। पहले आप किस लड़के से, मान लो आपको कोई राम बता के रहीम आपको प्यार के जाल में फंसा रहा हो, तो पहले आप आईडी तो चेक करिए, आधार कार्ड तो देखिए, आइडेंटिटी तो देखिए कि आप जिस लड़के से दोस्ती कर रहे हैं वो राम है कि रहीम। पहली बात तो ये है। और आप सब कुछ जानते हुए भी अगर ऐसे लड़के को चूज़ कर रहे हैं जो आपके भविष्य के लिए ठीक नहीं है, अपने माँ बाप का कहना नहीं सुन रहे, तो सबसे पहली दोषी आप हो। आपकी हत्या का जो पहला कातिल है वो आप स्वयं है। बाद में वो अलग पर्सन है जो वो जिहादी बाद में आता है, क्योंकि पहले तो डिसीजन आपने लिया ना कि हम जिहादी के साथ रहेंगे। तो ऐसे जिहादियों के साथ रहने का क्या परिणाम होता है, ये सनातन धर्म की लड़कियों को समझ लेना चाहिए। और दूसरी बात ये है, जो लोग कह रहे हैं कि आतंक का कोई धर्म नहीं होता, कातिल का कोई धर्म नहीं होता, बलात्कारी का कोई धर्म नहीं होता, लेकिन लव जिहाद करने वाला हर लड़का मुस्लिम ही क्यों होता है? आतंकी वारदात करने वाला हर आतंकी मुस्लिम ही क्यों होता है? लड़कियों को प्यार के जाल में फंसाकर उनका मर्डर करने वाला हर लड़का मुस्लिम ही क्यों होता है? कभी सनातन धर्म के परिवार में तो कभी ये संस्कार नहीं दिए गए कि आप किसी मुस्लिम लड़की को अपने झूठे प्यार के जाल में फंसाओ और उसका मर्डर कर दो। आप बताओ, ऑन रिकॉर्ड कह रहा हूं, अगर आप एक सनातनी परिवार का नाम बता दें जिसने किसी मुस्लिम लड़की को अपने प्यार के जाल में फंसाकर उसका मर्डर किया हो, उस दिन से मैं चैनल पे अपनी बात रखना बंद कर दूंगा।
सर ने अभी कहा कि जब आप माँ बाप के अगेंस्ट जाएंगे तो आपको ठोकर लगेगी लगेगी, लेकिन ठोकर ऐसी होनी थी, ये किसी लड़की को कैसे पता चलेगा?
नहीं, ये देखो एक बात ये बता दें कि प्यार करना गलत नहीं होता है, ठीक है, प्यार करते हैं सब, लेकिन पहले तो खुद देखो ना प्यार किससे कर रहे हो, ठीक है। कोई हम ये नहीं कह रहे हैं प्यार किया क्या नहीं किया जो भी किया, लेकिन लड़की ने खुद अपने घर वालों को धोखा दिया है, ठीक है। और लड़की के पिता ने जो एफआईआर लिखाई है उस एफआईआर में बाकायदे उसने ये भी लिखाया है कि उसकी माँ की डेथ जब हुई थी, लड़की के घर से भाग जाने के बाद ही वो सदमे में एक्सपायर हुई है, सदमे में, ठीक है। और लड़की और ये जो लड़का है आफ्ताब, <clears throat> ये दोनों मुंबई में कॉल सेंटर में दोनों साथ में जॉब कर रहे थे, ठीक है। तो आफ्ताब ने और इनका रिलेशनशिप हुआ, रिलेशन में थे खूब, आफ्ताब ने यौन शोषण किया जो भी किया, ठीक है। फिर उसने, लड़की ने जब शादी के लिए दबाव बनाने लगी, जब शादी करने के लिए दबाव बनाने लगी, तब फिर लड़के ने यहाँ पे लेके आया उसको, ठीक है। और लाने के बाद बाकायदा वो तो दुनिया जान रही है, लड़की के 36 गुण तो नहीं मिले लेकिन 36 टुकड़े जरूर हो गए, ठीक है। तो अभी तो अब इसमें ना मीम मीम वाले कहाँ गए, भीम भीम वाले कहाँ गए, अब ये भीम वाले कहाँ मर गए। अब ये आज़ाद रावण शेखर क्या नाम है, भीम का बहुत बड़ा आर्मी, भीम का अपने आप को मानता है नेता, अब ये कहाँ मर गया? या असदुद्दीन ओवैसी अब कहाँ मर गए? अब ये सारे नेता कहाँ मर गए?
ये इतना बड़ा मामला है, इसका प्रचलन हम हर न्यूज़ चैनल में देख रहे हैं, हर बड़ा से बड़ा न्यूज़ चैनल दिखा रहा है, लेकिन इसका सपोर्ट कोई बाहरी या कोई बड़ा आदमी करने क्यों नहीं आ रहा है? क्योंकि जब भी हमने देखा है कोई और केसेस होते हैं जहाँ पे वाइस वर्सा होता है तो वहाँ पे सब खड़े हो जाते हैं कि justice for this, justice for that. आज क्यों नहीं हो रहा?
अभी अगर यही कोई हिंदू किया होता, अभी ये कोई हिंदू अगर किया होता तो सारे आ गए होते, चाहे बॉलीवुड भाले भाड़ हो, चाहे असदुद्दीन ओवैसी भाड़ हो, सुअर हो, जितने ये हैं, जितने भाड़ और सुअर बैठे हैं आज दुम दबा के, अब ये सामने नहीं आएंगे। अब इनको सामने क्यों आना है? अब नहीं आएंगे। चाहे ये दिल्ली का कजरुद्दीन हो, चाहे ये अमानतुल्लाह खान हो, जितने हैं ये भाड़, अब ये कोई सामने नहीं आया, क्योंकि वहाँ पे एक दलित लड़की का, एक भीम जात की लड़की के एक मीम वाले ने काटा है। अब ये नहीं आएंगे। अगर अभी यही कोई हिंदू का लड़का किया होता तो अब तक सब रोने आ जाते, हाँ, हाँ, जस्टिस फॉर ये, जस्टिस फॉर ये। अरे अब आओ ना, अब क्यों नहीं आ रही है? अब नहीं दिखाई देंगे ये।
जैसे सर ने कहा है कि आप जस्टिस, गलती होती है, आपको जानना चाहिए कि आप प्यार किससे कर रहे हैं, प्यार करना गलत नहीं है, लेकिन आप जब बात नोटिस करेंगे कि वो खुद से भागी है, भागी वो खुद से है, ठीक है, उनको प्यार के भले ही भले ही प्यार के झांसे में फंसाया गया हो, लेकिन पहली गलती किसकी है मैं आपसे जानना चाहूँगी।
देखिए, पहली गलती इस बार लगातार जो है हर बार क्राइम होते थे और इस तरह के जिहाद के क्राइम होते थे तो लगातार लड़के को ही बोला जा रहा था, मगर इस बार लोग अब जो है लड़की को भी बराबर का दोषी मान रहे हैं। इसलिए मान रहे हैं कि जब आपको लगातार दिख रहा है कि जो है विशेष कमेटी वाले अपना एक ही काम, एक ही एजेंडा फिक्स कर लिए हैं, आप यस करो, नो करो, जो मर्जी करो, पूरा टाइम दो उन्हें, आप उनकी सारी इच्छा पूरी करो, मगर आपको सूटकेस में, फिर फ्रिज में, फिर बोरे में आपको धीरे धीरे नए नए अंजाम पे वो ले जाते हैं। वो पैक करना ही करना उनको, उनका टारगेट ही वही है। मगर आपको नहीं समझना, हम तो एडल्ट हो गए जी, हम मॉडर्न हो गए, हम बाप के भी फैसलों को नकार देंगे। भाई नकारा जाता है कहीं कहीं, मतलब जब बाप बिल्कुल पागल हो, समझदार नहीं हो, मगर आप सचमुच गलत फैसले ले रहे हैं। यह है, यह ये एक जीवन का बड़ा फैसला होता है। आप जो है ऐसा आ, किसी के साथ, इन लोगों की जिहादियों की मानसिकता इतनी सख्त हो गई है जैसे किसी पटरी पर ट्रेन को जाना तय है, ठीक उसी प्रकार इन जिहादियों का है कि आप लड़की इनकी इच्छा कोई पूरी करे, मगर यस करे नो करे, इनको तो ये है हिंदू का कत्ल करना है, हिंदुओं का माइनस करना है। ये इस बात को नहीं समझ रही हैं। हमने तो, तो मॉडर्न बनना है, हमारा वाला अब्दुल अलग है, ऐसा कुछ नहीं है। सबका अब्दुल एक ही टारगेट में घूम रहा है और उसको इन, इनको समझना चाहिए, अपने चेहरे लो हैं इनको बेनकाब करना चाहिए। पहली बात तो जो आजकल डेटिंग ऐप से माध्यम से जो खबरें आई कि ये डेटिंग ऐप से जुड़े, वो डेटिंग ऐप से तो मैं बताना चाहूँगा किसी को भी नहीं जोड़ना चाहिए। कभी भी आप किसी से रिलेशन बनाओ, आ, मतलब ये गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड या आ, एक लाइफ पार्टनर के रूप में अगर किसी को भी देखते हो तो अपने near about district, near about state, अपने नियर अबाउट में किसी को सोच, आप एकदम मतलब डेटिंग ऐप पे आप जाके अपने
यानी किसी अनजान को बात,
अनजान को, अननोन को आप वहाँ खोजते हैं ना, तो बिल्कुल आप वो, वो अपना आइडेंटिटी छुपा के आपसे दोस्ती कर लेगा, फिर आपको अपने अंजाम पे पहुंचा देगा। तो डेटिंग ऐप का इस्तेमाल ना करें, ये भी एक बहुत बड़ी बात है। दूसरी बात, इसमें जो है सबसे पहले लड़कियों में सुधार होना चाहिए। लड़कियों को क्या मतलब देखना चाहिए, भाई लड़के तो नहीं फंस रहे हैं इस जाल में, लड़कों को नहीं काटा जा रहा है, या लड़के किसी विशेष समुदाय को काट के पैक नहीं कर रहे हैं। ये लड़कियां खुद मौत के मुंह में हाथ डाल रही हैं। अब जब देश का कानून, देश, हर आदमी, हर वर्ग लड़कियों को समर्थन में खड़ा है, तो आप जो है जबरदस्ती मौत के मुंह में हाथ दे के बैठी रहेंगी तो लोग कहाँ तक आपकी सुरक्षा कैसे कर पाएंगे।
आपकी तीनों बात को नोटिस कर लिया कि पहले लड़की को समझना चाहिए, लड़की को सावधान रहना चाहिए, लड़की को सतर्क रहना चाहिए, लेकिन बात ये आती है कि लड़कियां या हम लोग क्यों सावधान रहे? अब तक ऐसा कोई कानून क्यों नहीं बना कि इन लोगों को डराया जाए, इतना ये डर जाए कि ऐसा कोई घिनौना काम, घिनौना काम या क्राइम ये कर ही ना सके।
न्यायालय भी पस्त है, न्यायालय भी सो रही है। आ, आज वह लड़का सुबह जो है अच्छी नींद ले रहा था, जो कि यह मौका उसे नहीं देना चाहिए था। वह अच्छी निद्रा में था, छत्तीस टुकड़े करके किसी को अलग-अलग जंगलों में फेंक दिया और खाया भी। मतलब इतनी निर्दयता के बाद वह सुबह अच्छी नींद ले रहा था जेल में, क्योंकि उनको पता है कि एक घर में बारह पंद्रह लोग हैं, एक दो लोग जेल में हैं, कोई दिक्कत नहीं है, उनको रोटियां फ्री की मिल रही है। तो न्यायालय को यह तय करना चाहिए हफ्ते महीने के अंदर इनको फांसी पे चढ़ाए, एक को चढ़ाए, दो को चढ़ाए, चार को चढ़ाए, उसके बाद तुरंत ये लोग ठंडे हो जाएंगे, तुरंत ये लोग पस्त हो जाएंगे अपने अंजाम। यही नहीं, बलात्कार, रेप, जिहादी, यही सब नहीं, कोई भी क्राइम, क्राइम हो, फास्ट ट्रैक कोर्ट चला के जिनका सिद्ध आरोप तुरंत सिद्ध हो जा रहा है उनको फांसी दे, उनको तत्काल मौत, मौत ये सजा दे, ये क्राइम बिल्कुल डाउन हो जाएगा। मगर क्राइम को लोग डाउन नहीं करना चाह रही, सरकार नहीं डाउन करना चाह रही है, क्योंकि भाई वकील भी तो तैयार हो रहे हैं, सबको अपना टाइम पास करना है और फिर न्यूज़ चैनलों को भी टाइम पास करना है, तो ऐसे टाइम पास नहीं करना है।
अब क्राइम, एक आदमी जो है कितनी मुश्किल से मनुष्य का जीवन पाता है, उसको उसको जो है अगर आप सरकार चुनी गई है तो सरकार को भी न्यायालय और सब चीज़ों को सख्त करना चाहिए और मौत ही सज़ा देनी चाहिए, ताकि इस तरह जो क्राइम कर रहे हैं और ये अपने इरादे, नापाक इरादे तुरंत अंजाम दे रहे हैं, ये सब तुरंत रोक लगे। और जो है कि ये लोग लगातार ये विशेष समुदाय वाले एक जो अपने टारगेट, जैसे ट्रेन पटरी पे गुजरना तय हो गई है, इसी तरह ये लोग जो है क्राइम करना तय हो गया है। और लड़कियों को भी समझना चाहिए, न्यायालय को समझना चाहिए, सरकार को समझना चाहिए, सब सतर्क हो जाएंगे, क्राइम रुक जाएगा।
जैसा कि आपने देखा, लोगों में आक्रोश का माहौल है। लोग ये कह रहे हैं कि सिर्फ आफताब की गलती नहीं है, बल्कि उस लड़की यानी कि श्रद्धा की भी गलती है, जिसने माँ बाप के बताए जाने के बाद, सतर्क कराने के बावजूद उसने ये कदम उठाया। आपके इस मुद्दे पर क्या राय है, हमें comment सेक्शन में ज़रूर बताएं। तमाम ऐसी खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए JT News. धन्यवाद।